आप जब भी अब अप्लाइ कर रहे हो जड़ा नीचे भी देख ले ना कि वो नीचे तो नहीं गिर गया जैसे मैं भी ऐसे से अप्लाइ कर रही थी और वो नीचे गिर गया था हाई गाईज वलकम टू मैं चैनल दिस इस मिनाक्षी होप यार दोइंग गुड गाईज आज मैं एक प्रड़क्त के बारे में बात करने वाली हूँ वो प्रड़क्त कैसा है उसका रिव्यू आपको दूंगी मेरा एक्सपीरियंस क्या है वो प्रड़क्त यूज करने के कर रही हूँ डॉटन की स्टिक संस्क्रीन स्टिक गाईज यह प्रड़क्त को मैंने काफी टाइम यूज कर लिया है इसके बाद ही मैं इसका रिव्यू दे रही हूँ जैसे आप देख रहे हैं यहां से अल्मोस सब कुछ चूट गया है क्योंकि मैं उसको इतना रफ यूज कर रही हूँ कि अब इसमें कुछ बचाई नहीं है सब राइट अब सब हट गया है तो गाईज यह प्रड़क्त कैसा है मैं किस टाइम पर यूज करती हूँ वो सारी चीज़े आपको बताऊंगी अभी तक आपने अगर मेरा दर्मा को मिनिमिलिस्टिक संस्क्रीन का रिव् सबसे पहले मैं इसकी पैकेजिंग की बात करती हूँ मेरे पास अभी आउटर पैकेजिंग भी नहीं है पहली बार मेरे पास इसका आउटर पैकेजिंग भी नहीं है गाईस सो इसकी पैकेजिंग यह मैं इंसाइट की पैकेजिंग दिखा रही हूँ बाहर का पैकेजिंग जिससे normal carton packaging होता है वैसे ही है इस तरीके का आपको colour मिल जाएगा जो की orange color है जैसे gajr orange color होता है उस तरीके का colour है और यहां से आप product को उपर कर सकते हैं और आप product को open कर सकते हैं क्योंकि अब प्रड़क्ट almost खतम हो गया तो यहां से निकल भी गया है तो यह प्रड़क इतना ही है तो वैसे आप इसको ऐसे उपर करके प्रड़क को निकाल सकते हैं मेरे लिए यह प्रड़क हैंडी है आप कहीं भी अपने बैग पे कैरी करके लेके जा सकते हैं ट्रैवल फ्रेंडली है जैसे आप apply करते हैं आराम से apply कर सकते हैं easily हर एक जगा पे apply कर सकते हैं चलिए guys अब इसकी texture की बात करते हैं और इसका color बात करते हैं किस color का ये sunscreen है जब इसकी texture की बात कर दी हूँ मैं तो इसका texture बहुत light weight है guys जब भी आप इसे अपने skin में apply करोगे तो बिल्कुल कुछ भी stickiness feel नहीं होता है, अगर आप बार बार रब करोगे, तो थोड़ा सा आपको एक heavy cheese feel होगा, but there will be no oil in your face, ऐसा लगेगा आपने एक layer लगाया है, जैसे आप apply करते तो जादा oily नहीं रहता है, बस आपको अपने एक thick layer लगाया है, उस तरीके का आपको color मिल जाएगा, sunscreen का color जो है, जो stick sunscreen, this is a peach color, जैसे पहले sunscreens आता था, जो कि बहुत sticky था, बहुत oil production होता था, वैसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल non greasy sunscreen है, इसमें white cast नहीं है, जब भी आप apply करेंगे, तो आपके face में ज्यादा रब करने को नहीं पड़ेगा, क्यूंकि इसमें white cast नहीं है, कौन से skin tone वाले use कर सकते हैं, यह हर skin tone वाले use कर सकते हैं, you can do a patch test and you can apply it, तो just आप उपर करके, I apply कर सकते हैं, अभी यह क्या है, कि मेरा almost खतम हो गया है, और यहां से निकल गया है, तो basically मैं अपना hand wash कर लेती हूँ, और directly अपने face में इसे apply कर लेती हूँ, जितन जिस हिसाब से मुझे मेरे skin में चाहिए, इसकी smell की बात करूँगी, तो बहुत एक mild smell है, जो की medicinal smell है, जैसे एक balm आता है उस तरीके का smell है, बट लगाने के बाद अब कुछ एक minty smell आएगा आपको, जैसे थंड़क सा एक feel आता है, और smell में थोड़ा सा एक balm जैसे आपको smell ल लेती हूँ और छोड़ देती हूँ, इसलिए मैं दो तीन strokes अच्छे से इसे spread करके लगा लेती हूँ, so that मुझे हाथ से और spread करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जैसे आपको बाहर जाना है, उससे 15 minutes पहले आपको ये sunscreen apply करना है, और after every 2 hours, you have to apply the sunscreen, चलिए guys, अब इसकी features की करते हैं, सबसे पहला point है, this sunscreen strengthens skin barrier, ये जो sunscreen है, what the brand claims, that is only I am telling you, आपके skin को harmful radiation से protect करता है, next point आता है, ये UVA और UVB rays से protect करता है, next point आता है, ये non-greasy है, और finish भी बहुत invisible finish है, invisible finish मतलब जैसे भी आपके skin में dewy effect देता है, और white cast नहीं छोड़ता है, ये एक non-greasy formula है, जिसका oily skin है, combination skin है, उसके लिए product बहुत अच्छा है guys, आप try कर सकते हो, किसी को अगर oil production होता है, जैसे मेरा combination skin है, तो मुझे product को काफी देखना पड़ता है, कि oil production तो नहीं होगा, बि जिसका oily skin है, वो भी आराम से ही product को use कर सकते है, next point आता है guys, in this sunscreen you will get strawberry, because it is strawberry sunscreen, strawberry होता है, it is rich in antioxidant, आपका sun damage हो गया है skin में, तो it heals from that, आपका skin tone में जैसे बहुत सारा pigmentation हो गया है, तो धीरे धीरे वो ठीक करता है, next ingredient आपको मिलेगा, वो है hyaluronic acid, hyaluronic acid आप सबको बहुत अच्छे से पता है guys, it gives that nourishment to the skin, water को lock करके रखता है, and आपको जो skin है, ये लगाने के बाद, एक fresh और dewy feel होता है, so it gives a proper hydration, and it protects the skin from the UVA and UVB rays, next आपको मिलेगा, ceramide, ये आपके skin barrier को strengthen करता है, इस sunscreen में आपको UV filters मिलेगा, और जो harmful blue light rays है, उससे भी आपको protect करता है, चलिए guys, मेरी experience के बारे में बात करते हैं, मुझे ये product कैसा लगा, ये product कैसा है, guys, मेरे लिए ये product अच्छा है, इससे पहले मैंने Dermaco का stick sunscreen यूज़ किया था, ये product 20 gram का है, और price है 595 रूपीज, Dermaco का sunscreen है, वो है 999 रूपीज, मतलब 899 या 900 या 999 है, मेरे इसाब से तो शाय 999 है, दोनों में price का बहुत difference है, guys, मुझे ये product अच्छा लगा, किस लिए मैं बता रही हूँ, सबसे पहले बात है, जैसे एक sunscreen को होना चाहिए, it works on that, मेरे बोलने का मतलब है, it protects you from the sun rays, और UVA, UVB से protection दे रहा है, और आपको ऐसा नहीं है, कि skin लगाने के बाद आपको बहुत पसीना आ रहा है, या white residue छोड़ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, it is giving you moisture, giving you the sun protection, मुझे as a budget friendly कोई sunscreen चाहिए, जो कि मुझे reapply के लिए यूज करना है, मैं इस sunscreen को कोई भी stick sunscreen के ऊपर कभी भी rely नहीं करती हूँ, जब मैं घर से निकलती हूँ, I apply the normal sunscreen, which is cream sunscreen, वो sunscreen skin के लिए जादा अच्छा रहता है, वो skin को जादे अच्छे से protect करता है, ये stick sunscreen आप तभी and it's very difficult to apply the normal sunscreen, इसको मैंने पहले derma को में भी भाही चीज बताया है, guys, so when you are going out, you are staying out for long hours and you know, you can't wash your hand, और जल्दी से अगर कुछ अपलाय करना है, so this is the best thing to apply, but not for regular use, you are at home, morning में start कर रहे हैं, तो morning में आपको normal sunscreen use करना है, and outside when you are going, for reapplying, please use this sunscreen, price के हिसाब से product अच्छा है, as the sunscreen को जो काम करना चाहिए, वो भी अच्छा है, मुझे ये product काफी अच्छा लगा, अगर आप affordable range में कोई sunscreen use करना चाहते हैं, please use this sunscreen, and you were thinking of buying this product, it's a very good product, which does the work what it claims, so you can buy this product, आपको ये product कहां मिलेगा, आपको ये product dot and key के site में मिल जाएगा, जो कि मैंने कभी नहीं लिया है, आपको purple और naika से भी मिल जाएगा, मैंने ये product purple से purchase किया है, guys, अब मैं इसके एक कौन की बात करना चाहती हूँ, जब मैंने इसे first time use किया, तो मैं काफी धूप में थी, and I have to reapply after every two hours, it was a field, okay, so, वहाँ, I was wearing a cap, but still, you have to reapply, isn't it, so, first time मैंने start किया, ऐसे use करने के लिए, and when I opened, और जैसे मैंने ऐसे से लगाना शुरू किया, ये product नीचे गिर गया, ये जो product है, वो नीचे गिर गया, देखे इसमें है, पीछे वो ऐसा है, आप देख सकते हैं, to stick in inside, but unfortunately, ये product पूरा नीचे गिर गया, और उसके बाद मुझे समझ नहीं आया, मैं क्या लगा रही हूँ, तो उसके बाद मुझे समझ में आया, कि वो नीचे गिर गया, फिर मैंने उठाया, उसको बहुत अच्छे से clean करा, सब कुछ clean किया, बहुत अच्छे से उसे आनी में clean किया, उसके बाद मैंने उसको apply किया Guys, packaging बहुत important है, जब हम stick sunscreen यूज करते हैं और अगर हमें उसे हाथ में पकड़ के लगाना पड़ेगा, तो फिर क्या value दिया उसका stick sunscreen का, वैसे ही मुझे hand wash करके ही apply करना पड़ेगा, तो वो same हो गया जो मैं normal sunscreen लगा रही हूँ, बट मैंने मुझे वो चीज में बहुत irritation हुआ कि जब आप कोई product manufacture करते हो, you have to see everything, जैसे आप sunscreen में जो formulation है, वो बहुत अच्छा है, बहुत बहुत बहुतरीन formulation है, which they have given, and yes, it is working, but when it comes to packaging, you also have to see the packaging, because you are giving a stick sunscreen, and it is not working like a stick sunscreen, and you are holding and applying it, then तो फिर वो same ही हो गया, तो guys, मुझे इसकी packaging गिलकुल अच्छी नहीं लगी, आप जब भी अप्लाइ कर रहे हो, जड़ा नीचे भी देख लेना, कि वो नीचे तो नहीं गिर गया, जैसे मैं भी ऐसे से अप्लाइ कर रही थी, और वो नीचे गिर गया था, so that was my experience, which I am little unhappy on that, because you are spending so much amount, and you are not getting the product, either it is the brand is giving, or I am using the product, should be good, so that, मैं आप सबको भी बोल पाऊं कि, yes you can buy this product, इसको छोड़के, ऐसा कोई भी कौन नहीं है, मुझे नहीं लगता है, ऐसा कोई कौन है, मेरे लिए ये प्रड़क अच्छा है, अच्छे से वर्क करता है, आपको sun protection, ultimately आपको तीन चीज़ चाहिए, sunscreen में, सबसे पहली बात है, sun से आपको protect करना चाहिए, दूसरा, कोई भी white residue नहीं होना चाहिए, तीसरा, oiliness नहीं होना चाहिए, ये तीन चीज़े, जब oil होता है, तो आपको pimples generate होता है, तो ये तीन चीज़े तो बिलकुल भी नहीं है, अभ you can try this sunscreen, मैंने कुछ कौन बताया, बहुत बताया, लेकिन प्रोस ये है कि बहुत अच्छा sunscreen है, non-greasy है, fragrance free है, इतना ज़ादा fragrance नहीं है, fragrance जो है, वो नहीं के बराबर है, guys, तो अगर किसी को fragrance issue है, तो आप एक बार pastures करके use कर सकते हैं, कोई भी skin type है, आराम से आप ये product use कर स करते हैं, guys, तो ये था मेरा review, जो की है doten की sunscreen के उपर, आप सब को कैसा लगा, प्लीज मेंचे comment करके बताना, अगर वीडियो अच्छा लगा, प्लीज मेरे चैनल को subscribe करना, like करना मेरे वीडियो को, अगर किसी को ये वीडियो किसी के साथ शेयर करना है, please share my video, thank you guys, मिलती हू नेक्स वीडियो में, bye!